हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। मैं Vijay जड़िया और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel trade on level. तो पहले हम nifty banknifty की थोड़ी टेक्निकल analysis कर लेते हैं और उसके बाद में देख लेंगे नेक्स्ट वीक के लिए कौन से इंपॉर्टेंट LEVEL हैं। तो ये nifty का वीकली चार्ट है। वीकली चार्ट में आप देख सकते हैं nifty ने एक इनसाइड बार कैंडल बनाई है और ये एक डोजी पैटर्न बनाई है। तो इस डोजी कैंडल का हाई और लो नेक्स्ट वीक के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेगा। जब भी nifty इस LEVEL के ऊपर निकलता है, आप देख सकते हैं इस डोजी का हाई है 16,248 और इसका लो है 15,858। तो जब भी ये LEVEL क्रॉस होते हैं तो वहाँ पे आपको अच्छी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। और अगर आप nifty का डेली चार्ट देखेंगे, डेली चार्ट में भी आप देखेंगे nifty ने इस ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया है और जो मैंने सपोर्ट रेंज बताई थी 15,500 से 900 के बीच में, उसके ऊपर ही nifty सस्टेन कर रहा है और उसी LEVEL पे सपोर्ट लेके वापस nifty ने यहाँ से रिवर्स किया है। तो फिलहाल nifty में कुछ भी नेगेटिव जैसा नहीं लग रहा और nifty अपनी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले रहा है, हायर हाई हायर लो बना रहा है और अपनी अपवर्ड मूव को कंटिन्यू कर रहा है। और ऊपर में 16,660 यही एक बड़ा रेजिस्टेंस है जो nifty को रोक सकता है। तो इस LEVEL पर आप आने वाले दिनों में खास वॉच रखिए। banknifty देख लेते हैं। banknifty भी आप देख सकते हैं, जो मैंने रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन बनाई थी उसी LEVEL के आसपास से banknifty ने रेजिस्टेंस लिया है और फिर से अपनी लोअर ट्रेंड लाइन को टच करने की कोशिश कर रहा है। और अगर हम banknifty का वीकली चार्ट देखेंगे तो वीकली चार्ट में एक रेड कैंडल बनाई है, लेकिन किसी भी तरह की पैटर्न banknifty ने नहीं बनाई। अगर banknifty इस ट्रेंड लाइन के आसपास आती है और यहाँ पे फिर से सपोर्ट लेती है तो आप यहाँ पे banknifty में फिर से लॉन्ग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। फिलहाल banknifty ने डेली चार्ट के अंदर एक डोजी पैटर्न बनाई है और अगर nifty ऊपर जाता है तो उसके साथ में banknifty भी ऊपर जा सकता है, लेकिन टेक्निकली अभी nifty banknifty से ज़्यादा बुलिश लग रहा है। तो आने वाले वीक में आप banknifty से ज़्यादा nifty में फोकस करिए। अब देख लेते हैं आने वाले वीक के लिए nifty और banknifty के कौन से LEVEL इंपॉर्टेंट है और कौन से LEVEL पे फोकस करना है। पहले nifty देख लेते हैं। नेक्स्ट वीक के लिए nifty में 16,220 का LEVEL, ये LEVEL एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर nifty 16,220 के ऊपर ब्रेकआउट देता है और 50 मिनट क्लोजिंग देता है इसके ऊपर, तो nifty में बाइंग प्रेशर एक्टिव हो जाएगा और ऊपर में nifty 16,480 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर nifty को 16,220 के आसपास रेजिस्टेंस मिलता है और nifty यहाँ से रिवर्स करता है तो nifty में सेलिंग प्रेशर एक्टिव हो जाएगा और नीचे में nifty 15,880 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। 15,880 ये LEVEL नेक्स्ट वीक के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। अगर nifty इस LEVEL पे सपोर्ट लेता है और यहाँ से रिवर्स करता है तो फिर से nifty में शॉर्ट कवरिंग एक्टिव हो जाएगी और ऊपर में nifty फिर से 16,220 को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर nifty 15,880 को ब्रेक करता है और उसके नीचे 50 मिनट क्लोजिंग देता है तो नीचे में सेलिंग प्रेशर और भी एक्टिव हो जाएगा और nifty नीचे में 15,620 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। तो नेक्स्ट वीक के लिए इन दो LEVEL पर खास वॉच रखिए, 16,220 का रेजिस्टेंस और 15,880 का सपोर्ट। 15 मिनट के चार्ट में इन LEVEL को ट्रैक कीजिए, कंफर्मेशन के लिए क्लोजिंग का वेट करिए और जिस साइड ब्रेकआउट आता है या फिर ब्रेकडाउन आता है उसी साइड उसमें ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी देखिए। nifty के बाद bank nifty देख लेते हैं। bank nifty में नेक्स्ट वीक के लिए 35,120 का LEVEL, ये LEVEL एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर bank nifty इस LEVEL के ऊपर सस्टेन करता है और 15 मिनट क्लोजिंग देता है तो bank nifty में बाइंग एक्टिव हो जाएगी और ऊपर में bank nifty 35,800 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर bank nifty को 35,120 के आसपास रेजिस्टेंस मिलता है और bank nifty यहाँ से रिवर्स करता है तो bank nifty में फिर से सेलिंग प्रेशर एक्टिव हो जाएगा और नीचे में bank nifty 34,250 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। 34,250 ये LEVEL नेक्स्ट वीक के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। अगर bank nifty इस LEVEL पे सपोर्ट लेता है और यहाँ से रिवर्स करता है तो फिर से bank nifty में शॉर्ट कवरिंग एक्टिव हो जाएगी और ऊपर में bank nifty फिर से 35,120 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर bank nifty 34,250 के नीचे ब्रेकडाउन करता है और इसके नीचे 15 मिनट क्लोजिंग देता है तो bank nifty में सेलिंग प्रेशर और भी एक्टिव हो जाएगा और नीचे में bank nifty 33,600 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। तो नेक्स्ट वीक के लिए आप इन दो LEVEL पर खास वॉच रखिए, 35,120 का रेजिस्टेंस और 34,250 का सपोर्ट। 15 मिनट के चार्ट में आप इन LEVEL को ट्रैक कीजिए, कंफर्मेशन के लिए क्लोजिंग का वेट करिए और जिस साइड ब्रेकआउट आता है उसी साइड उसमें ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी देखिए। तो आशा करता हूँ जो टेक्निकल नॉलेज और nifty banknifty के वीकली levels मैं आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूँ उसकी मदद से मार्केट के ट्रेंड को समझने में और ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढने में आपको आसानी हो रही है। और अगर आपको ये LEVEL पसंद आ रहे हैं और जो नॉलेज शेयर कर रहा हूँ वो भी पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरे nifty banknifty ट्रेडर के साथ भी शेयर कीजिए। और बहुत ही जल्दी R S I, V WAP, exponential moving average और मूविंग एवरेज को Excel में किस तरह से कैलकुलेट करना है उसकी वीडियो अपलोड होने वाली है। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन पर क्लिक करिए, जिससे आपको मेरे सभी आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। Thank you for watching this video. Stay home, stay safe.